मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से सहुसद में सब ने अपना अपना कार्य किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्दन कर दे का स्वभाव बन गया है जो आदतन लोकतांत्रिक मुल्यों का चील हरन करते हैं ऐसे सभी मान्य साउसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहे हैं तब जरूर आत्मन रिक्षन करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसंदिय ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नगम भी पता नहीं होगा जिनोंने इतना हुर्दंग हो अल्ला किया होगा लेकिन विरोद का स्वर्थ तीखा क्यों नहीं हो आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहीं हो जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारीख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिनोंने भले विरोद्ता किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभा का दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हितों का कंसन दिखाया होगा हमारे खिलाब तीखे सितिखी प्रतिगय की होगी उसके बावजुद भी मैं अवश्य मानता हूं कि देश का एक बहुत बड़ा वर्ग लोकतंत्र पेमी सभी लोग इस व्यहवार की सराना करते होगे लेकिन जिनोंने सिर्प और सिर्प नकारात्मक्ता फुर्दंग शरारत्मन वहवार ये जो किया होगा उनको शायदी को याद करे